नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे प्रथम विश्व युद्ध के कारणों के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले चल मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में आ रहे बेल आइकन को भी दबा दें। इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए ब्लॉग शुरू करते हैं। आज हम चर्चा करेंगे प्रथम विश्व युद्ध के प्रमुख कारणों के बारे में। प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ 1914 ईस्वी में ऑस्ट्रिया के युवराज फर्डिनेंड की हत्या के कारण हुआ था, परंतु यह कोई आकस्मिक घटना नहीं थी। इसकी पृष्ठभूमि 1870 से 1914 ईस्वी तक साम्राज्यवादी राष्ट्रों के स्वार्थों, नीतियों तथा घटनाओं द्वारा तैयार हो चुकी थी। अनेक घटनाओं घटनाओं के कारण यूरोप का वातावरण विस्फोटक बना हुआ था। विभिन्न विरोधी परिस्थितियों के मिलने से कोई भी चिंगारी प्रचंड अग्नि का रूप धारण कर सकती थी और प्रथम विश्व युद्ध में भी ऐसा ही हुआ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं अपने प्रथम विश्व युद्ध के कारणों की चर्चा। पहला कारण था दोस्तों उग्र राष्ट्रीयता। 19वीं शताब्दी में यूरोप के अनेक राष्ट्रों में उग्र राष्ट्रीयता की भावना विकसित हो चुकी थी। प्रत्येक राष्ट्र अपने विस्तार, सम्मान और गौरव की वृद्धि तथा अन्य देशों को नष्ट करने के लिए तैयार था दोस्तों। और अब दूसरे कारण की ओर बढ़ते हैं, इंग्लैंड व जर्मनी के बीच साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा। 19वीं शताब्दी में अंतिम वर्षों में जर्मनी ने तीव्र आर्थिक व औद्योगिक प्रगति की और इंग्लैंड तथा फ्रांस को भी औद्योगिक उत्पादन में पीछे छोड़ दिया। तो आइए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं हम अपने तीसरे कारण की तरफ, जर्मनी व फ्रांस के बीच प्रतिस्पर्धा। 1871 ईस्वी के युद्ध में जर्मनी ने फ्रांस को बुरी तरह से पराजित कर दिया था। फ्रैंकफर्ट की संधि के अनुसार फ्रांस को अपने दो उपजाऊ और औद्योगिक क्षेत्र अल्सास और लारेन जर्मनी को देने पड़े। इसका बदल इसका बदला लेने के लिए वह अवसर की तलाश में था और प्रथम विश्व युद्ध उसे अवसर मिल गया था। और चलिए दोस्तों, अब हम चौथे कारण की तरफ बढ़ते हैं। चौथा कारण है हमारा गुटों का निर्माण। बिस्मार्क ने फ्रांस को मित्रहीन और एकाकी बनाए रखने के लिए गुटबंदी का सहारा लिया। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने पांचवें कारण की तरफ। पांचवा कारण है सर्वस्लाव आंदोलन। ऑस्ट्रिया तथा रूस ने कई राज्यों में स्लाव रहते थे जो मूल रूप से रूसी जाति के थे। उन्होंने रूस के समर्थन में एक राष्ट्रीय आंदोलन शुरू किया जिसे सर्वस्लाव आंदोलन कहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने छठे कारण की तरफ, व्यापारिक तथा औपनिवेशिक प्रतिस्पर्धा। व्यापारिक तथा औपनिवेशिक प्रतिस्पर्धा भी प्रथम विश्व युद्ध का प्रमुख कारण थी। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक इंग्लैंड तथा फ्रांस तथा जर्मनी, इटली, जापान, अमेरिका आदि का तेज़ी से औद्योगिक विकास हुआ। इसके साथ ही इन देशों को कच्चा माल प्राप्त करने के लिए तथा अपने तैयार माल को बेचने के लिए नवीन बाजारों की आवश्यकता हुई। तो चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं अपने सातवें और अंतिम कारण की तरफ। वह है हमारा तत्कालीन कारण। ऑस्ट्रिया और सर्बिया के संबंध 1908 ईस्वी से ही बिगड़े हुए थे दोस्तों, जो 1914 तक अपनी चरम सीमा पर पहुंच गए। सर्बिया के उग्र राष्ट्रवादियों ने काला हाथ नामक एक गुप्त संस्था बनाई। 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया द्वारा सर्बिया पर आक्रमण किए जाने के साथ ही प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई। तो दोस्तों, ये हमने सात कारण पढ़े। आप आपको अगर पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके। जय हिंद, जय भारत।